नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। विधानसभा की कार्यवाही शुरू होते ही Ram Navami हिंसा को लेकर जोरदार हंगामा। Bihar में 21 बाजार समितियों का होगा आधुनिकीकरण। 4 अप्रैल तक Sasaram और Biharsharif में इंटरनेट सेवा बंद। मगध विश्वविद्यालय से PG कर रहे छात्रों के लिए आवश्यक सूचना। एमआई के खिलाफ मैच में विराट कोहली ऐसा करने वाले बने पहले भारतीय खिलाड़ी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। विधानसभा की कार्यवाही शुरू होते ही Ram Navami हिंसा को लेकर जोरदार हंगामा। आज यानी कि सोमवार को Bihar विधानसभा की कार्यवाही शुरू होते ही Ram Navami जुलूस के दौरान हुए हिंसा के मामले को लेकर बीजेपी के द्वारा सरकार को घेरा गया। इस दौरान बीजेपी विधायक हाथों में पोस्टर लेकर सदन के भीतर पहुंचे और जैसे ही सदन की कार्यवाही शुरू होती उन्होंने जोरदार हंगामा करना शुरू कर दिया। बता दें कि बीजेपी की ओर से नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा के द्वारा हिंसा का मामला उठाया गया और कहा गया कि इन घटनाओं को रोकने के लिए सरकार की ओर से पहले सजग क्यों नहीं थी। उन्होंने कहा कि Bihar को आतंकवादियों का गढ़ बनाने की कोशिश की जा रही है। इसके साथ ही उन्होंने कई बातों को सभी के सामने रखा और इस दौरान उनकी माइक बंद कर दी गई, जिसके बाद बीजेपी विधायक वेल में पहुंच गए और हंगामा करने लगे। हालांकि स्पीकर के आदेश पर मार्शल के द्वारा बीजेपी विधायकों से पोस्टर ले लिए गए, लेकिन अंत में Ram Navami हिंसा को लेकर सत्ता दल और विपक्षी दल इतने आमने सामने आ गए और इतना हंगामा बढ़ गया कि स्पीकर को सदन की कार्यवाही स्थगित करनी पड़ी। Bihar में 21 बाजार समितियों का होगा आधुनिकीकरण। बहुत जल्दी Bihar में बाजार समितियों को आधुनिक बनाने का काम पूरा कर लिया जाएगा। दरअसल इसके लिए कृषि विभाग की ओर से 840 करोड़ रुपए की स्वीकृति दी गई है, जिसकी मदद से राज्य के 21,000 समितियों को आधुनिक बनाया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य के बाजार समितियों को आधुनिक बनाने में जो भी खर्च आएंगे उनमें से पंचानवे प्रतिशत हिस्सा नाबार्ड यानी कि National Bank for Agriculture and Rural Development के द्वारा दिया जाएगा। मालूम हो कि इस पैसों की मदद से मंडियों में सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे और साथ ही उत्पाद की गुणवत्ता पर भी जांच की सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी। इसके अलावा किसान अपना अनाज किसी भी मंडी से जुड़कर बेच सके, इसके लिए बाजार समितियों को ई एन ए एम से जोड़ा जाएगा। 70 साल की उम्र में 105 घंटे साइकिल चलाकर विश्व रिकॉर्ड बनाएंगे जमुई के भीम। आज के दौर में 70 साल की उम्र में लोग खुद को काफी थका हुआ महसूस करते हैं, तो वहीं दूसरी ओर एक व्यक्ति ऐसे भी हैं जो 70 साल की उम्र में विश्व रिकॉर्ड बनाने के लिए निकल गए हैं। दरअसल हम जिस 70 वर्षीय युवक की बात कर रहे हैं वह जमुई के गिद्धौर प्रखंड क्षेत्र के मोड़ा गांव का रहने वाला है, जिसका नाम भीम प्रसाद मेहता है। बता दें कि यह व्यक्ति 105 घंटे लगातार साइकिल चलाकर विश्व रिकॉर्ड बनाने वाला है, जिसकी शुरुआत उन्होंने आज यानी कि 3 अप्रैल को गिद्धौर स्थित मां दुर्गा परिसर मंदिर से कर दी है। मालूम हो कि भीम प्रसाद मेहता के द्वारा दावा किया गया है कि उन्होंने अपने जीवन में सबसे अधिक 122 घंटे और 17 मिनट तक लगातार साइकिल चलाया है। उन्होंने बताया कि जब वह 100 से अधिक घंटे के लिए लगातार साइकिल चलाने का आयोजन करते हैं तो उसके 3 दिन पहले ही भोजन छोड़ देते हैं।
Bihar हिंसा से जुड़े भड़काऊ पोस्ट करने पर होगी गिरफ्तारी। Bihar के Sasaram और नालंदा में हुए हिंसा से जुड़े किसी भी प्रकार के भड़काऊ पोस्ट को करना आपके लिए महंगा पड़ सकता है। दरअसल हिंसा से जुड़े भड़काऊ पोस्ट करने वालों को लेकर भागलपुर पुलिस जिला को पुलिस मुख्यालय की ओर से अलर्ट जारी किया गया है। मालूम हो कि इस बात की जानकारी भागलपुर एसएसपी आनंद कुमार के द्वारा दी गई है। उन्होंने कहा कि पुलिस प्रशासन की ओर से सोशल मीडिया पर पैनी नजर रखी जा रही है ताकि भड़काऊ पोस्ट करने वाले व्यक्ति के खिलाफ कार्रवाई किया जा सके और साथ ही सभी पदाधिकारियों को अपने अधीन क्षेत्रों में गश्ती को बढ़ाने, ज्यादा से ज्यादा आसूचनाओं को संकलन करने और अफवाहों के विरुद्ध त्वरित कार्रवाई करते हुए उससे निपटने का निर्देश दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Ram Navami के मौके पर ललमटिया थाना क्षेत्र से एक युवक के द्वारा फेसबुक पर भड़काऊ पोस्ट किया गया था, जिस पर एक्शन लेते हुए उस युवक को गिरफ्तार कर लिया गया है। Bihar के अल्पसंख्यक कल्याण विभाग में मुख्यालय से लेकर प्रखंड तक रिक्त पद। Bihar के अल्पसंख्यक कल्याण विभाग में पटना मुख्यालय से लेकर जिला व प्रखंड स्तर के कई पद शामिल हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनमें सबसे अधिक पद जो खाली हैं वह मुख्यालय, जिला और प्रखंडों में उच्च व निम्न वर्गीय लिपि के पद है, जिनकी संख्या दो सौ छियासठ है। वहीं प्रखंड अल्पसंख्यक कल्याण पदाधिकारी के 10 पद रिक्त हैं। इसके अलावा उप निदेशक के 11 पद रिक्त हैं, सहायक निदेशक के एक, संयुक्त निदेशक के दो, कार्यालय परिचारी के दो, प्रखंड अल्पसंख्यक कल्याण पदाधिकारी के कुल स्वीकृत 75 पद में से 10, स्टेनोग्राफर के 7 और पटना मुख्यालय में सहायक के 15 पद रिक्त हैं। 4 अप्रैल तक Sasaram और Biharsharif में इंटरनेट सेवा बंद। 30 मार्च को Ram Navami जुलूस के दौरान Bihar के Sasaram और Biharsharif में दो समुदायों के बीच हुए हिंसा को लेकर जिला प्रशासन के द्वारा बड़ा फैसला लेते हुए 4 अप्रैल यानी कि कल तक दोनों स्थानों पर इंटरनेट सेवा बंद कर दिया गया है और साथ ही हालात पर काबू पाया जा सके इसके लिए दोनों शहरों में कंट्रोल रूम भी स्थापित किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन यानी कि रविवार को भी Biharsharif में हालात तनावपूर्ण बना रहा। मालूम हो कि स्थिति ऐसी बनी रही कि दुकानों के साथ गाड़ियों का भी परिचालन बंद है, जिस वजह से लोगों को जरूरी सामानों की किल्लत का सामना करना पड़ रहा है। बता दें, खबर लिखे जाने तक हिंसा फैलाने के आरोप में 109 लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका था। वहीं शहर में अब भी धारा 144 लागू है। मगध विश्वविद्यालय से PG कर रहे छात्रों के लिए आवश्यक सूचना। अगर आप भी उन छात्रों में आते हैं जो अपना PG मगध विश्वविद्यालय से कर रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। दरअसल 2019-21 सत्र एमए, एमएससी, एमकॉम पहली सेमेस्टर की परीक्षा होने वाली है। ऐसे में 8 अप्रैल को होने वाली परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। बता दें कि परीक्षा रद्द करने की वजह Bihar BEd common entrance test है। वहीं 8 अप्रैल को होने वाली इस परीक्षा को रद्द कर इसकी तारीख अठारह अप्रैल को निर्धारित कर दी गई है, यानी कि अब अठारह अप्रैल को सीसी वन पेपर वन की परीक्षा आयोजित की जाएगी। इसके अलावा 2020-22 सत्र एमए, एमएससी, एमकॉम कर रहे छात्रों के लिए परीक्षा की तिथि जारी कर दी गई है। जारी की गई तिथि के अनुसार परीक्षा की शुरुआत 20 अप्रैल से होगी, जो कि 27 अप्रैल तक चलेगी।
Bihar में बन रहा देश का सबसे लंबा extra dose केबल पुल। देश का सबसे लंबा extra dose केबल के सहारे गंगा नदी पर बन रही कच्ची दरगाह बिदुपुर सिक्स लेन ग्रीनफील्ड पुल का छिहत्तर पिलर बनकर तैयार हो गया है, जिसके बीच की दूरी 160 मीटर है। इसके साथ ही जमीन अधिग्रहण का काम पूरा होने के साथ ही पुल के दोनों ओर अप्रोच रोड बनाने के काम में भी तेजी आ गई है। बता दें कि इस पुल की लंबाई अप्रोच रोड के साथ बाईस दशमलव सात छह किलोमीटर है। मालूम हो कि इस पुल का निर्माण चार हजार नौ सौ अट्ठासी करोड़ की कुल लागत से किया जा रहा है, जिसका पटना छोर एन एच तीस पर सबलपुर में तो वैशाली छोर एन एच एक सौ तीन पर चक सिकंदर में है। इसके साथ ही पाया तेईस और चौबीस के बीच सिक्स लेन पुल को राघोपुर दियारा से जोड़ने के लिए फोर लेन लिंक रोड का निर्माण किया जा रहा है। बता दें कि इस पुल के निर्माण हो जाने से दक्षिण Bihar व पड़ोसी राज्य झारखंड की तरफ से आने जाने वाले वाहनों को उत्तर Bihar जाने के लिए Bihar की राजधानी पटना आने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Bihar में कोरोना के मिले इतने नए मामले। एक बार फिर से कोरोना के मामलों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। बता दें कि ताजा रिपोर्ट के अनुसार बीते दिन यानी कि रविवार को राज्य में कोरोना से जुड़े तेरह नए मामले सामने आए हैं। मालूम हो कि इन तेरह नए मामले में सबसे ज्यादा Bihar की राजधानी पटना से सामने आए हैं। बता दें कि पटना से कुल नौ मामले सामने आए हैं। इसके अलावा बाकी चार मरीज सहरसा, पूर्वी चंपारण, औरंगाबाद व किशनगंज से एक एक मिले हैं। वहीं अब राज्य में कोरोना के कुल मरीजों की संख्या इकतालीस हो गई है। हालांकि इन सब के बीच राहत की यह बात है कि राज्य के तैंतीस जिलों में कोरोना से जुड़े एक भी मामले सामने नहीं आए हैं। बता दें कि बीते दिन अट्ठाईस हजार से अधिक कोरोना जांच की गई है। Bihar के हिंसा को लेकर भाजपा सांसद ने गृह मंत्री को पत्र लिखकर की मांग। Bihar के दो जिले Sasaram और नालंदा में हुए हिंसा को लेकर Sasaram सांसद छेदी पासवान के द्वारा गृह मंत्रालय को एक पत्र लिखकर मांग की गई है। बता दें कि लिखे गए पत्र में सांसद के द्वारा इस पूरे मामले की जांच एनआईए से करवाने को कही गई है। उन्होंने पत्र में लिखा है कि सम्राट अशोक की जयंती के दौरान देश के गृह मंत्री Sasaram में जनसभा को संबोधित करने वाले थे, जिसमें लाखों की भीड़ होने के संकेत मिले थे, लेकिन प्रतिक्रियावादियों ने दो समुदायों के बीच दंगा फसाद का वातावरण पैदा किया और समारोह के एक दिन पहले यानी कि एक मार्च को ऐसा किया जिससे एक ही परिवार के छह लोग बुरी तरह घायल हो गए। उन्होंने लिखा कि इस घटना से इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि कहीं यह सभी घटना गृह मंत्री के सभा में करने की योजना तो नहीं थी, इसलिए सुरक्षा व्यवस्था को देखते हुए इस घटना की जांच एनआईए से कराने की कृपा की जाए और दोषियों को दंडित किया जाए। अमित शाह पर Lalan singh का पलटवार। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा Bihar के नवादा में एक कार्यक्रम में जनसभा को संबोधित करते हुए जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan singh को लेकर कहा गया था कि Bihar हिंसा के मुद्दे पर Bihar के राज्यपाल से बात क्या किया कि Lalan singh नाराज हो गए। वहीं अब उनके इस बयान पर Lalan singh के द्वारा पलटवार किया गया है। उन्होंने ट्वीट कर कहा, देश के माननीय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी, नवादा में आपके भाषण से स्पष्ट है कि बड़का झूठा पार्टी बीजेपी हताश हो गई है और बौखलाहट में है। आप महामहिम राज्यपाल से रोज दिन में दस बार बात कीजिए, हम लोगों को क्यों तकलीफ होगी। बंगाल, केरल और महाराष्ट्र में लोग गवाह है, सब देख चुके हैं कि राज्यपाल जैसी संस्था का राजनीतिक उपयोग आप लोग किस तरह करते हैं।
आप चाहे तो 2024 लोकसभा चुनाव तक अपना आवास राजभवन में ही रख लीजिए, परिणाम आपको 2015 वाला ही मिलेगा। 2024 में भाजपा मुक्त भारत होगा। Bihar से बड़का झूठा पार्टी को शून्य ही मिलेगा। 4 अप्रैल को कांग्रेस के जिलाध्यक्ष और प्रभारियों की अहम बैठक। 4 अप्रैल को Bihar की राजधानी पटना में स्थित प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय सदाकत आश्रम में Bihar प्रदेश कांग्रेस कमेटी के द्वारा अध्यक्षों और जिला प्रभारियों की एक अहम बैठक का आयोजन किया जा रहा है। बता दें कि यह बैठक जय भारत सत्याग्रह की सफलता एवं जिलों में से सुचारू क्रियान्वयन को लेकर आयोजित किया जा रहा है। मालूम हो कि जय भारत सत्याग्रह का नेतृत्व प्रदेश कांग्रेस प्रभारी भक्त चरणदास व अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह के द्वारा किया गया। बता दें कि इस बात की जानकारी प्रदेश कांग्रेस के मीडिया विभाग के चेयरमैन राजेश राठौर के द्वारा दी गई है। नालंदा Sasaram हिंसा को लेकर Tejashwi Yadav का बयान। Bihar के Sasaram और Biharsharif में हुए हिंसा को लेकर राजनीतिक गलियारों में चर्चा तेज हो गई है। बता दें कि अब इस मुद्दे को लेकर Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav के द्वारा भी ट्वीट कर अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है, Bihar में सद्भाव बिगाड़ने की संघी कोशिश पर Bihar सरकार की पैनी नजर है। जिन राज्यों में बीजेपी कमजोर है वहां बौखलाई हुई है। एक एक उपद्रवी को चिन्हित कर कठोरतम कार्रवाई की जा रही है। भाईचारे को तोड़ने के किसी भी भाजपाई प्रयोग का हमने हमेशा माकूल जवाब दिया है और देते रहेंगे। जय हिंद। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस हिंसा का मुद्दे को लेकर बीते दिन Bihar के मुख्यमंत्री के द्वारा एक मीटिंग भी बुलाई गई थी, जिसमें उन्होंने घोषणा करते हुए कहा था कि हिंसा में मारे गए लोगों के परिजनों को मुआवजे के रूप में 5 लाख रुपए दिए जाएंगे। एमआई के खिलाफ मैच में विराट कोहली ऐसा करने वाले बने पहले भारतीय खिलाड़ी। बीते दिन रविवार को मुंबई इंडियंस के खिलाफ खेलते हुए विराट कोहली के द्वारा ऐसे काम किए गए हैं जिससे वह ऐसा करने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं। बता दें कि बीते दिन मैच में कोहली ने उनचास गेंदों में बेरासी रनों की पारी खेली और इसी के साथ उन्होंने IPL में अपना पैंतालीसवां अर्धशतक पूरा किया और साथ ही पचासवीं बार पचास से ज्यादा स्कोर किया। इस स्कोर के साथ ही कोहली ऐसा करने वाले डेविड वार्नर के बाद दूसरे खिलाड़ी बन गए हैं, लेकिन इसके साथ ही वो ऐसा करने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी भी बने हैं। इसके अलावा विराट कोहली ने कप्तान फाफ डुप्लेसी के साथ मिलकर पहले विकेट के लिए 148 रन की साझेदारी की, जो IPL 2023 की पहले विकेट के लिए सबसे बड़ी साझेदारी है। इसी के साथ कोहली ने बतौर ओपनर IPL में 3000 रन पूरे कर लिए हैं। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कुश कुमार यादव, बाबूलाल मरांडी, शंकर मुखिया, पवन कुमार यादव, सदुल्लाह पलवी, कुमारी संजना, उमेश ऋषिदेव, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, चंद्रमणि कुमार, प्रवीण कृष्णा, मोहम्मद सकीर हुसैन, रवि कुमार राम, निशा कुमारी, सोनू कुमार तंती, कविता कुमारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, राज्य में बाजार समितियों के आधुनिक होने से किसानों को क्या लाभ मिलेगा? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।